अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा, तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए क्या बातर साले साले साले, वह इतना नाराज क्यों हो रहे हैं आपको, अच्छा एक बात बता ही, कल तक आप और संजना एक दुस्ये को लेला मश्नू की तरह, शीरी फरहाद के तरह बें दिहां प्यार करें, अब क्या होगी, पता नहीं जी जाजी, कुछ समझ में नहीं हाँ किसी भी बात पर चगड़ा शुरू करतेती है, मगर विक्रम ये कब तक चलेगा, हर तीसे दिन तुम जगड़कर यहां के बैठ जाते हैं, अच्छा चलो, अब शांत हो जाए, और जाके संजना से सुला करते हैं, देखो जी, सुला की बात मत करो, अगर तुम्हें नहीं न मैम साब, अपका ब chorしました एहलो एहलो हालो जालेली ल कार? यह संजना विक्रम है हाँ पर उसको फोन तो मुझे उसे बात करनी है एक मिनिट मै पूछती हुससे नहीदेदी मुझे कॉय बात नहीं करनी पर जिके रात पर I'm sorry, Senjana लेकिन विक्रम तुमसे बात नहीं करना चाता वैसे मैं भी उसे बात करने के लिए मरी नहीं जा रही हूं पर मैं उसे सिफ कुछ बताना चाहतीग आप लिए speaker phone on कर를 देंगी ठीक ह्या हा संजना speakerphone on है realizarm पास ने है Vikram , मैं तुम एक news देना चाहती ह् तुम्हारी दोस्नी जो मूर्थी दी दी, उस मूर्थी के मैने टुकुडे, टुकुडे कर दी है शिंजिनार, how dare you? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुए? हुए? होड़ी, वो मूर्थी तुम्ना तोड़ी कियो लेकिन? ऐसी बटसूरत मूर्थी के साथ पाफ दो किया भी क्या साथता है ल किन मुझेको मूर्ती मेरे दोस ने वी थी अ बाइ गाड क्या हो Beckham हमें हां दताका है किस समय है रचा दो पताज किलिए केन! रंटेना, रंटेना 8 रंटेना! रंटे Merah हुई और ज жा वो प्यूर और हुई हैे हैं। हुई प्युब करें वूह Celsius हुई है'm हुई हुई आप अपनी बैन के घर में थे जब ये खोन हो जी वही पे फोन आया और और अचानक चलाने की आवाज अने और संजना ने कहा कि ये मूर्ती उसके तरफ चल के आ रहे है एक मूर्ती चल के आ रही है ऐसे ही कहा था और इस मूर्ती ने कौन कर दिया है हम सबने संजना की चीखने की आवाज सुनी स्पिकर फोन अन था और आप वहाँ गये क्यों थे अपना घर छोड़के ती रात को अपनी बहन के घर कुछ तो बात हो हमारा जगणा हो गया थे जगणा किस बात है इस मूर्ती क यह सब क्या है विक्रम तुमको पता है ना कि दॉक्र चुट्टी पर गया हुआ है अब यह पूरे घर की सवाई करके गया हूँ मैं और यह कहाँ उठा कर लेकर आयो इसे उठा कर नी लाया हूँ बाबाबा गिफ्ट मिला है गिफ्ट? हाँ खुदी देख लो वाव अहाँ लोगेट देख लो यह जिए यह जिए गिफ्ट यह जिए और किसका दिमाग खड़ाब हो गया था जो जिता घटिया था गिफ्ट दिया तुम्हें वैसे ऐसी बैफकूवी सिफ एक ही आदमी कर सकता है और वह है रामाली विक्रम जितनी जल्दी हो सके प्लीज इस टैच्व के इस घर से बाहर निकालो देखो संजना यह घर मेरा भी और बाएदवे तुम्हे रमन से प्रॉब्लम क्या है मुझे इस इंसान की शकल अच्छी नहीं लगती है बस अरे यार शकल से क्या लेना देना जो भी है विक्रम फ्लीज इस टैच्व को जितनी जल्दी हो से किस घर से बहार लिगा दो या तो यह तो इस टैच्व इस ख़ब मेरी अनिवर्सरी पढ़ दिया और यह गिफ्ट न तो में जाना तो जाओ जाना है तो जाओ नहीं जाने वाल यह अट जाने वाल यह तो इसलिए में गुस्टे मैं नारीनी के जला आया है जब भी इन दोनों में जगडा होता था तो यह हमारे घरा जाता था जब आपने चीख सुनी, तो आपको लगा कि कोई घर में गुसा है मेरी बात के विश्वास कीजिए सर, संजना ने ये कहा ये नहीं कि वहाँ पर कोई आदमी मौजूद है वो तो बार बार यही कह रही थी कि वो जो वहाँ पर मूर्ती है, वो उसके तरफ आ रही है फिर वही मौर्ती अबिजी, घर के दर्वाजे खिड़कियां साब अंदर स्टा थी पर कांच वाजू तूटा गहाने है सुना अपने, अगर खर के अंदर कोई नहीं आया तो फिर संजना का खोन किस ने किया वो मौJason संजना ने उस मौर्ती को तूर दिया थी करे Beispiel आज कल के जमाने में ये क्या बाग कर रहें आप लो कोई ये खहे खली को कि इसने आस्मान में फ्लाइंग सौचर को पियए अढ़ते हैं तो माल सकते है के शायद ऐसा हो सकता में पर अगर कोई ये बोले के Harry Potter एक ज़ाडू के उपर बैड के आसमान में उड़ता है, तो कोई कैसे विश्वास करेगा? पर सर, पर उसने कहा था कि मुर्ति उसके तरफ बढ़ रही है। ये मुर्ति, ये मुर्ति अपलाए कहा से थे? जीब, मेरे दोस्त ने दी थी. कोंडोस्त? रमान. रमान? रमान? रमान! रमान! रुक, रुक! रेश्वास देख, भागा तूँ! चटोरा जादी चान, उसके होश में आने से पहले निकल जाते हैं। रमान! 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 क्या? क्या हुआ? अमर गया! रमान! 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 करको रहा है थिशन गार ये लोटी चोर कर लेगा है उसमें से एक ने कहा है कि छटोरे जलदी चल क्या पूल जय के रम चुटोरा है वो मुठी कैसे है अबूर否 का मूर्थी के अहत में तलवार थी और उसके सर पे स्टील की टौपी थी यू कि मूर्थी जएसे तुमने विक्रम को दी ति थी हाँ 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 मैने दो घड़ी दी थी मैने विक्रम को दे दी थी और मदी अपने पास रखी bir फिर्थ किया रहा है पहला आदमी मूरति की वज़े से मारा गया? तूसरे आदमी के घर से मूर्ति चोरी हो गई? या? ये क्या कहा रहे? विकरम? ये क्या हो रहा विकरम? सनजना की मौत हो गया या? किस में मारा? उर्दि मुरति में? यह बताईए आप यह मूर्थियां लाए कहां से थे तो पता तो चले इन मूर्थियों में ऐसा है क्या है आई अई सर बुली तरह इसे देखिए यह बहुत ही खुबसूरत मूर्थी है सर हमारी दुकान में रखी थी यह मूर्थिया जब यहां पे थी तब क्या कोई अजीब हाथसा हुआ था यह नहीं बिलकुल नहीं लिकिन अचानक आप लोग इन मूर्थियों के बारे में क्यों पूछ रहे हैं इन मूर्थियों ने शहर में दो लोगों पे हमला किया है और एक औरत की तो जानी चली गई है इन मूर्थियों ने हमला किया हाँ जिस इसने यह मूर्थियां खरी दी थी उन पर हमला हुआ है क्या जी हाँ यह भगवान क्या हुआ भगवान करे जिन दूसरे लोगों ने यह मूर्थियां खरे दी है वो ठीक ठाक हो दूसरे लोग और किसके पास है यह मूर्थियां थी एक एक करके मैंने सारी बेच दी मतलब और भी लोगों की जान को खत्रा है आपके पास कोई रेजिस्टर होगा ना जिसमें लिखाओगा कि किस-किस को बेची है मूरतिया पता नहीं कहां चली गई यहीं तो रखी थी क्या हुआ सर वो रजिस्टर नहीं मिल रही है कहां गया सर पता नहीं कहां चली गई यहां लोगों की जान को खत्रा है और तुमने रजिस्टर खो दिया अब कैसे ढूंदेंगे उन लोगों को नाईला राजा ध्यक्ष नाईला राजा ध्यक्ष अच्छा नाम MBBS प्रेंसिक साइन्स, मैडिसन युनिवरसिटी उसके बाद दो साल फिलेडिल्फिया में क्राइम यूनिट के साथ हुए वाइगुड जब आप अमिरिका में फोरेंसिक में काम करें थी तो फिर इंडिया वापस क्यों आई सर मेरी यहां शादी होने वाली थी शादी होने वाली थी? मतलब होई नहीं सर वो भाग गया व्योगोफत है क्यों? क्यों भाग गया? सर जब उसे पता चला कि मैं लाश को काटती हूं दिन रात मुर्दों से बाते करती हो तो वो कापने लगा शादी तो बहुत दूर की बात है हमें कापी अफसोस है इस बात का इस ओके मुझे कोई अफसोस नहीं है वेलकम तो C.I.E. ठांक्स सर जैसे मैंने जॉइन किया ये पहला-पहला केस एक मूर्ती ने एक औरत का खून कर दिया एक मूर्ती ने एक आउरत का खून कर दिया नई सर मैं ये कह रही हूं कि इस लाश के सर के पीछे यहां जो घाव है वो इससे बिलकुल मिलता है इसी से बनाए ये घाव देखिये इस पे भी खून और बाल है इसका मतलब साब है किसी ने इसके सिर पर ये तलवार मारी है सर पर हमें इस तलवार के उपर से और इस मूर्ती के उपर से भी उंगलियों के निशान मेले हैं और ये निशान इनी के हैं वाट? इस लड़की ने अपने ही सिर पर ये तलवार मारी? मगर सर जब इनका खून हुआ तो ये घर में अकेली थी और घर के सारे दरवाजे खिड के अंदर से बनती से दया इस लड़की के सिर में पीछे चोट लगी है घाव पीछे है और कोई भी आदमी अपने आपको इस तरह पीछे से नहीं मार सकता कर्रेक्ट तुमारी हमारी दोस्ती जमीकी Nice to hear that मैने तु सुना था कि आप जरा Crack ठीक सुना है तुमने एक तम सही सुना है एक तम सही सुना है Excuse me Hello C&D Inspector Abajit here क्या क्या एक और कून बिकुल पैले वाली किए क्या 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 Okay, okay, okay Sir, रिपोर्टर पहुच गए हमारे से पहली हमारे से पहली Sir, Sir, Sir तो इस बाते किनी सचा ही है कि मुर्दिया फूल कर दी है Sir, please, please Please, sir, आप और आगे कुछ बताएंगी, Sir Sir, तफिक मर्रे से पहले उन्हेंने पोर्म करके यह क्यों कहा कि मुर्दी उन्हें की तरफ आरही है वहीं पता लगाने क्या सचिर का अपोड़ी एपी Sir, अले देखने तो दीजिए फिर बात में बताते Please वहीं यहाएंगी जन्हेंट और करेंफिए यहाएंगी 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 सब्स्त पाड़ीड राजय हूँ सुझ पाड़ी देखना हूँ जर प्रव में पुटताएंगी Certainly तुम्हारा रश्टिदा था यह तुम्हारा रश्टिदा था यह मुझे मुझे बात करतो साहब क्यों तुमने क्या किया है साहब चटोरा की मौत मेरी वज़ा से हुई है कैसे हम दोनों ने चोरी की थी अच्छा तुम्हें चोर चोरी कहा है साहब वो जॉगस पाक के बंगले में कहीं वो ही तो नहीं है रमन का घर है हाँ साहब वहां घर में जैसे ही हमने इस मुर्ति को उठाया वो रमन नीन से जाग गया और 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 अब हमें पकड़ना भी चाहा तभी चटोरे ने उसके सर पे जोर से मारा और वो वो बेहोश हो फिर हम लोग भाग आए इस मुर्ति को लेकर फिर फिर क्या हो फिर चटोरा कहने लगा अगर ये ये मुर्ति तूट गए तो तो हम लोग मर जाएंगे इस इसे समाल के लगए और फिर पैसा ही हुआ ये मुर्ति तोट गए और चटोरा मर गए तुमने देखा है अपनी आखों से मुर्ति को चटोरे को मारते वे देखा है तुमने नई साथ मैं तो बाहर गया था वापस आकर देखा तो मोगरा पड़ा था पकवास कर रहा है आए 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 इस तरब आए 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 देखें मुझे मत देखो इस लाच को देखो यही है यही वो चटोरे जो उसराथ मेरे घर में आए था मगर यह मरा कैसे है यही तो पता लगा रहा है कि यह मरा कैसे है वैसे आप यह मुर्ति के टुकड़ों को बह जानते हैं दीजिए लगता है यह उसी मुर्ति के टुकड़े जो मैं खरीद के लाया था अपको पूरा यकीन है हाँ सर यह वही मुर्ति है जो मैं खरीद के लाया था एक अपने लिए और एक विक्रम के लिए ठीक थेंक्यू बेरी मच्च आप जा सकते हैं फ्रिडिक्स आये इस कैसे हो सकता है दो मर्डर्स हो एक ही तरह से किये गए और दोनों के पास यह टूटी भी मूतिया में सर सर मुझे लगता है कि इस मूर्ति में ही कुछ गडबढ़े क्योंकि सर जो भी कुई यह मूर्ति तोड़ता है वह ही मारा जाता है नई सर जो कोई भी एक खूण कर रहा है वो यह दिखाने की कोशिश कर रहा है कि यह एक मूर्ति का काम एक बात और रहे यह आत्मी एक चोड़ता है और वो संजना एक हाउस बात दोनों का अपस में कोई कनेक्शन है फिर भी दोनों खूण एक जिसे के बात कनेक्शन है भी कनेक्शन है यह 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 मूर्ति आप फिलाल देख रहे हैं और मैं आपका स्वागत करना चाहती हूँ हमारे इस प्रोग्राम में जिसका नाम है विश्वास या अंध विश्वास आज के इस शहर में अजीब और गरीब चीजे होगी है कभी मूर्तियां दूद पीने लगती है कभी समंदर का पानी मीछा हो जाता है और अब एक और धमाका मूर्तियां खूण कर रही है क्या कोई विश्वास कर सकता है कि यह मूर्तियां किसी का खूण बी कर सकती है CID भी अभी तक इस बात का पता नहीं लगा पाई है क्यों कौन कर रहा है और चार लोगोंने ये मूरतियां खरीदी हैं क्या उनकी जान को खत्रा है क्या मूरतियां वाकई ने श्रापित है हम वापस लोटेंगे एक छोड़ से ब्रेक के बाद ये मूरती ये तो वो ही मूरती है तो ही वैसा तंभर मैं humans शरी जो चोर है चटोरा और इस संजना में एक ही कनेक्शन है वो ही मूर्ति बस हाँ ठीक है हाँ बाबाब यार मैं तुमसे बाद में बात करता हूँ अभी ने यार मैं अभी ओफिस में हूँ बहुत जरूरी केस चल रहा है मेरे बिना यह पे कोई काम नहीं चलता है क्या करूँ ओके सी यू आइम सॉरी सर्व या बात है फ्रेडरिक्स नया फोन हाँ सर्व यह मुझे गिफ्ट मिला है कि दुमाना बटने तु पिछले मैंने निकल गया ना फ्रेडरिक्स सर्व मैं और मेरी वाइफ दस साल पहले मिले थे इसलिए उसने मुझे यह गिफ्ट दिया है एनवर्सरी पर मीटिंग एनवर्सरी लाओ एफेरा प्रेडरिक्स वैसे कितने साल के हो सर्व यही कोई 26 अथा मतलब जब तुम भाबी से मिले थे तो पंदरा सूला साल के रहे हो तुम नहीं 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 बारा चौदा साल के थे प्रेडरिक्स तुम कभी नहीं सुदर होगे सर्व जेम्स बॉन्ड की नई फिल्म, कैसीनो रोयल में, जेम्स बॉन्ड ने यही फोल इस्तेमल किया था सर्फ सर अबना फेडरिक्स भी जेम्स बॉन्ड से कम नहीं है सर हाँ सर मैंने अभी भी न्यूस में देखा सर विपन तुम ऐसे दोड़ते क्यों आ रहे हैं कहा है अलका नान की एक औरत के पास बिलकुल वैसी ही मूर्ती मतलब अलका की जान को खतरा हो सकते है सब चैनल में फोन करके इस अलका का एडिस लेता है कुछ और होने से पहले हमें वहां पहुशना होगा हम लोग CID से हैं CID से हमें पता चला है कि आपके पास भी मूर्ती है वैसे ही यहां मैंने भी TV पे देखा है मेरी वाइफ ने चैनल वाले को फोन भी किया था तो आप यहां भाल क्यों करें समझ मेंने आ रहा है मेरी वाइफ मोबाइल भी अटेंड नहीं कर रही है और दर्वाजा भी नहीं खुल रहा है तो आपके पास घर के चावी तो होगी ना ओ, येस अलका यह क्या होगा अलका एक मिनिट, एक मिनिट लीट, हाथ मत लगाए इने जाके फिंगर प्रिंट, फोटोग्राफ्स और इस रूम का पोना-पोना अच्छी तरह से चेक करो खुन का मामला है फिर वही मूर्ती सर क्या इस मूर्ती ने मेरी अलका को मार रहा है सर नहीं ये बेजान मूर्ती किसी की जान नहीं ले सकती किसी और का काम है प्रिडिक्स सर जरा आयो प्लीज, कम प्लीज आयो एसीपी जूट बोल रहे हैं आप हो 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 जे जे स्वामी तुम यहां क्या कर रहे हो? आप पबलिक की आँखों में धूल जूक रहे हैं ये कहकर ये कहाम किसी इंसान का है अच्छा तो फिर बताईए और किसने किया आईए? मूर्तियोंने और किसने एसीपी ये मूर्तियां शापित हैं और जो भी विर्टे ने तोरने का प्रयास करेगा इस मूर्ति की तनवार उसे मौत के घाड उतार देगी निश्चिती और में इन मूर्तियों को शाप मुक्त करने आया महराय आपका प्रवच्छन निश्च सुन्दी अब आपकी ये मूर्तियों के शुराब की कथा कहीं और ले जाए तो बेह देए वर्ना वर्ना रेष्ट हो जाओगे किस जुर्म में? अंदर शिर्दा फैलाने के जुर्म में संभव स्वामी जी एक बात कहों कान में? हाँ बोलो तिन जोर से थपड़ बारोंगा ना दाक्तर के बास भी नीचा बारोंगा लो या फटास करने हो तु चना करे भस्म कर दूँगा तुमें बड़े बड़े पुलिस आफिसर्स आते हैं मेरे पास जब उनसे कोई केस सॉर्म नहीं होता फ्रेडरिक्स उसकान को कहों कि एम्बिलेंस देज दे और स्वामी जी को बार का दर्वाजा दिखाओ अभी तुम्हे जा रखा हूँ ACP पर उन्तु तुम्हारा ये कमंट इस शहर के लोगों को बहुत महिंगा पड़ेगा याद रहे जलो तया जाकर ढूंडो ये मूर्तियां किसने बनाई थी ऐसा क्या है उन्मूर्तियों में जो खुनी ढून रहा है हमें पता लगाना ही होगा क्या है वो प्रिडिक्स एड्रेस रही है न जिहां सर उस मूर्ति के दुकान वाले ने तो हमें यही अड्रेस दिया था पर यहां पे तह कोई नहीं है लगता है बहुत दिनों से दुकान खुली रही है इस दुकान वाले से पूछो सुनिये भाई साब यहां प्रसंजित के दुकान हुआ करती थी न प्रसंजित हां वही जो मुर्तिया बनाता है हां हां हाень पर साब वो तो कबका यह quAN करके यहां से चला गया है चला गया कहा पता ने सहाब पर तीन साल पहले वो यह चाल करके चला गया तीन साल पहले क्यों कह रहा था कि उसका धंदा ठेक नहीं चल रहा है और वो गया कहां पता नहीं साथ कह रहा था कि कुछ नया धंदा शुरू करेगा अच्छा उसका कोई एड्रेस है आपके पस जी अब वो पार्क रोड पे रहता है सुनो जी कहिए सार मिस्तर प्रसंजीद खर पर है हम लोग CID से हैं अच्छा CID साफ कर पे है आई यह आई सर श्राइड वाले आप से मिलने आए अच्छा CID वाले आप से मिलने आए आईए सर आईए प्लीस नो थैक्यों मैं इसे भी प्रद्यू मैं जी सर कहिए मुझसे क्या खामान पड़ा इसे पहचान रहा है अरे यह यह तो मेरी बनाईवी मूर्ती है बला इसे कैसे नहीं पहचानूंगा इसका नाम मैंने Samurai रख था आपके Samurai ने शेहर में हंगा मचा इस मूर्ती नहंगा मा आप टीवी वेगरे नहीं देख देगे हैं यूस पर तबढ़ता ही होगी है एक्शली सर मैं आज ही रोम से वापस लुटा हूँ तो शहर में क्या हो रहा है क्या नहीं मुझे कुछ पता नहीं है देखे यह Samurai जिस जिस के पास गया है वो मारा गया ह क्या जी हां तीन लोग मर चुके हैं तीन लोग मर चुके हैं मेरी मूर्तियां आदमे को मार सकती हैं मार तो नहीं सकती है और जिसके भी पास गई थी और जिसके हादों से टूटी है वो मारा गया है इसका राज क्या है क्या है साब क्या मालूम है मूर्तियां तुमने चाहिए इन मूर्तियों की वज़े से खून क्यों हो रहे हैं साब मूर्ति तो मिट्टी की बनी है अच्छा क्या है मिट्टी में मिट्टी में मिट्टी में मिट्टी है सर क्या है? उबजी . ओच्छा? ठीक है ? सर? आबजीत का फोन था ? वो दोनो मूूतिया है . दोनों मूूतियों के मालिक, मूूतियों को जेजे Можетि के पास लेकर गए . जेजे स् Kristen पास ? बेशने के लिए ? नहीं , मूर्तियों को शाप लगा, उसे उतारने के लिए सर्टीव पे सब के सामने स्वामी जी इसब कर ले बाते है अभगवार यह हो क्या रहा है तो यह जब, स्टूडियो चलते हैं आज इस स्वामी जी का शाप मैं उतार के लोगा स्वामी जी आपने उन दोनों मूर्तियों को एक साथth उस कामरे में रख़ा हूआ है आप उमारे व्यूवर्स को बताएंगे कि आप क्या करने वाले हैं जी, मैं उन दोनों शापिख मूर्तियों को शापमुक्त करने वाला हूँ और यह सब आफ हमारे कैमरे के सामने करेंगी ये काम कैमरे के सामने नहीं हो सकते हैं ये बड़ी ही खतरनाक करिया है यदि कोई भी व्यक्ति बिना सुरक्षा कवच के इसको देख भी लेगा तो नश्ट हो जाएगा अच्छा स्वामी जी फिलाल मैंने तो ऐसा कुछ नहीं पहन रखा है क्या आपने सुरक्षा कवच पहना है नहीं हमें कोई अंतर नहीं परता हम स्वामी है और ईश्वर के अंबर बड़ी करिपा है स्वामी जी फिर भी थोड़ा तो खत्रा है देखिए इस शहर के नन्ने मुन्ने बच्चों के लिए यह खत्रा तो मुझे उठाना ही होगा ओके लेडिस और जिंट्रमन अब मैं उस मूर्तियों वाले कवरे में प्रवेश करता हूँ मुझे इजासत दे अरे हाँ सुनो मेटी अब मैं अंदर जा रहा हूँ मूर्तियों के पास कृपा करके किसी को भी अंदर मत आने देगा क्योंकि एद मेरी पूजा भंग हो गई तो सभी का बहुत लुक्सर हो जाएगा जी स्वामी जी ऐसा ही होगा हम किसी को नहीं अंदर आने देंगे स्वामी जी ने हम सब के लिए इतना बड़ा खत्रा मूल लिया है मैत रुपती आप सब को ये लाइफ दिखा रही हूँ ओनली ओन फास्ट न्यूज कहा है वो जेजे स्वामी बन करो ये फ्रॉड सर अब ये क्या कर रहे हैं लोग देख रहे इस समय जैसा कि सी आईडिक हमारे प्रोग्राम बीच पर रहे हैं पॉड़ो! क्या आसा? एक और मॉत समझ में नहीं आ रहा है, इसा हुआ कैसे? कम्रे में और कोई नहीं था अकेला ही तो था यह वहाँ पे अकेला भी सिर्फ पांची मिनिट के लिए था पांची मिनिट महीं मारा गया था और सर्थ बाहर आने जाने का कोई और रास्ता भी नहीं था वही तो? तो फिर इसका खून किया किसने? सर्थ खून किसी नहीं किया है किसी नहीं किया? अब यह मत कहना कि उस मूर्ती ने इसका खून किया है नहीं सर्थ यह खून वाकिए महीं नहीं हुआ जेजे स्वामी हार्ट अटैक से मारा था मैसिव कार्डियाइक अरेस्ट अश्यो तो फिर वो सर के उपर जो खुण के निशान है वो हार्ट अटैक के बाद वो जमीन पर गिरे होंगे शायद सर पर चोट लग गई तो ये मूर्तियां कैसे टूप क्या ये मूर्तियों को पर गिर पड़ा था नहीं जेजे स्वामी ने मूर्तियों को तोड़ा है शायद वो मूर्तियों में कुछ ढूंद रहे थे ये देखिए इनके नाखूनों में मिट्टी है इसका मतलब है जब J.J. स्वामी को वो चीज नहीं मिली जो धूल राथ तब इसे हाट अठागा है Sir इस मूर्ती में सथा कि? मूर्ती J.J. स्वामी समझ में निया इस J.J. स्वामी की हिस्ट्रे मिकालो Sir ये जे-जे स्वामी कोई स्वामी नहीं था ये पूरा लंगूर की दूम था ये देखे अच्छा नटेडा था हाँ सर इस स्वामी जी को सरकार ने जेल में प्रवशिन करने का मौका दिया था तो चांदी हो गए होगी स्वामी जी की इतना बड़ा सम्मान यहाँ फ्रॉड और पब्लिक को चूना लगाने के चुर्म में शे मैने तक जेल में था है यहाँ जे मैने में तो स्वामी जी ने सब को सीधा कर दिया हुग सर जिस दिन ये स्वामी जी जेल से निकला उस दिन अपने साथ ये और एक आदमी को भी लेकर आई वो आदमी भी उसी दिन जेल से छूटा जिस दिन ये स्वामी भार निला अच्छा कौन है वो आप उसे जानते हैं सर ये देगे रमन? रमन जेल में था? स्वामी जी के साथ में? सर ये कहानी इतनी टेडी मेडी हो गई है कि दिमाग का हलवा बन गया है रेड्रेग घबराओमत सब ठीक हो जाएगा वैसे देख ये रमन जेल में गया क्यों था? सर ये रमन एक छोर है इसने हिरों की चोरी की थी रेों की चोरी? एक मिनटेक मिनट कहीं ये वही चोरी तो नहीं तो तीन साल पहले होई थी वीस करोड के हीरे लूटे गए थे यह राइट अभीजी यह वही है यह रमन तो पकड़ा गया सर पर वो हीरे अभी तक नहीं मिले अब दया वो हीरे इसलिए नहीं मिले क्योंकि पकड़े जाने से पहले रमन ने उन हीरों को प्रसंजीत की दुकान की इनी मूर्तियों में से किसी एक मूर्ति में वो छुपा के और रमन जब जेल से छूटा तो उसे बता चला कि तीन मूर्तियों तो बेची जा चुकी है अब बाकी मूर्तिया बाहर निकाले कैसे तो शेर में फैला दिया कि यह मूर्तिया श्रापे थे ताके लोग डर के मारे अपनी अपनी मूर्तिया वापस लुटा दे मगर किसी भी इसी मूर्थी में एक भी हीरा नहीं मिला। सर अब तो बस एक ही मूर्थी बच्ची है। हीरे उसी मूर्थी में हुँदी। सार सार अब तुमें क्या हो यह? सार वो आखरी मूर्थी मल गई है। मिल गई है? बाट? कहा है वो? रमान! रमान इतनी खुबसूरत मूर्थी क्यों थोड़ रहे हैं? आप लोग यहां क्या कर रहे हैं? हम लोग? हम लोग अपना अपना हिस्सा लेने आएं हिस्सा? कैसा हिस्सा? अरे इतने सारे हीरे चुरायें तुमने उनमें से कुछ हमें भी दे दो है? यह क्या जबर्दस्ती है किस हीरे की बात कर रहे हैं आप लोग? वही! जिने तुम ढून रहे हो और जिसके लिए तुम एक के बाद एक बूर्तियां तोड़ते जा रहे हैं पहले अपने दोस्त की भी फिर चटोरा और अबलका तीन तीन लोगों का खुण किया है तुमने समझे है यह क्या बख्वास कर रहे हैं आप लोग? बख्वास नहीं है सच है तुम्हे खुणी हो ने जेजे जेजे स्वामी ने कहा कि वो इतरीका ढूलेगा सब मूर्तियों को ढूनने का वीस करोड के हीरे का सवाल था मुझे खुण कर नहीं पड़े वरना सब को पता चल जाता वो हीरे का है? पता नहीं पुझा नहीं मिले तक नहीं मिले ये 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 मिले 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 को मेरे अगर हीरे इसमें नहीं है तो फिर हीरे गएगा अब मेरी समझ में आ गया है कि हीरे कहा है सर ब्रेक्वास्ट गार्डन में लगा दिया है है यह विद्क अब मेरे घर मेरे अपने मेरे मेरे आपर यह उप स्वाइ तव्त करें है यह जए बद अच्छाय अब आप आप लेंगे सर यह बीज़ यह दो का शकाओ दार शक्ते है सब के साथ गरम गरम चाई कैसी रहेगी बहुत अच्छी रहेगी जब तुम मूर्तिया बना रहे थे तब अचानक तुम्हें एक मूर्ति में मूर्ति में हीरे चुपा के रवन तो जेल चलागी और तुमने मूर्ति बनाने का बिस्निस बंद कर दी यहां के रहने लगे यहां बात कर रहे अबीजी तुम कंप्रेंट की तुम काम करोगे अगर तुम्हें 20 करोर के हीरे मिल जातो है ऐसा एक बड़ा भंगला खरीदो और प्रसंजी तो जेल जाएंगे शुराए हुए सब हीरे इनोंने खा ली हुआ हुआ है मैं खाना खाके कम से कम ढगार तो ले रहा हूं कि यह तो सारे हीरे चुप-चप ठागे हैं हाह मगैर अब प्रसंजी को भी ठकार आएगे लेकिन जेल जाने के बाद हुआ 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 है